देखा जो तुझे देखता ही रह गया, देखा जो तुझे देखता ही रह गया, मेरा।
Hi friends, स्वागत है हमारे YouTube channel editor Anand में। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से नवरात्रि का स्टेटस वीडियो बनाने वाले हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख चुके हैं। तो इस प्रकार का स्टेटस वीडियो बनाना बहुत ही आसान है, बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएँ कि वीडियो को कैसे एडिट करना है। तो इसे स्टेटस वीडियो बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन चाहिए जिसका नाम है kinemaster। तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड, हम अपने kinemaster application में आ गए हैं। अब यहाँ से आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको 16.9 का रेशियो ले लेना है। अब यहाँ से लेने के बाद यहाँ पर आपको एक बैकग्राउंड ऐड करना है, तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा बैकग्राउंड। अब हमें कुछ इस प्रकार से इसे सेट कर लेना है। अब इसमें हमें लाइन का वीडियो ऐड करना है जो ब्लू स्क्रीन में है, तो उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए हम लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे और यहाँ से हम इस लाइन वाले वीडियो को ऐड कर लेते हैं। अब ऐड करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे फुल स्क्रीन कर देना है। करने के बाद यहाँ से हमें बैक आना है। अब बैक आने के बाद यहाँ से हमें क्रोमा की में जाना है और इसे इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद इसे अपने हिसाब से कुछ इस प्रकार से एडजस्ट कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ से हमें एक फ़ोटो ऐड करना है माता जी का, तो वो PNG photo हो, तो उसके लिए हम लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे और यहाँ से उस अपने फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने फ़ोटो को ऐड कर ले रहा हूँ। यहाँ पर मैं जितने फ़ोटोज़ और वीडियोज़ का यूज कर रहा हूँ उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अब हमें कुछ इस प्रकार से इसे जूम करके सेट कर लेना है, देख सकते हो फ्रेंड। अब यहाँ पर सेट करने के बाद इसकी ड्यूरेशन को हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। अब यहाँ पर बढ़ाने के बाद देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको बढ़ा लेना है। उसके बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। कट करने के बाद यहाँ पर हमें स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना। अब आने के बाद यहाँ पर हमें नवरात्रि का टेक्स्ट PNG लगाना है, तो उसके लिए हम लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे और यहाँ से उस टेक्स्ट PNG को ऐड कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ से मैं उसे ऐड कर ले रहा हूँ। ये रहा हमारा टेक्स्ट PNG। हमें कुछ इस प्रकार से इसे रोटेट करना है। रोटेट करने के बाद कुछ इस साइड में लाना है और सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से इसकी ड्यूरेशन को हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है, देख सकते हो फ्रेंड। अब यहाँ पर आपको एंड तक रख देना है। रखने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। यहाँ पर हम फिर से स्टार्टिंग पोजीशन पे आएंगे और फिर से लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे और यहाँ से नवरात्रि वाला टेक्स्ट को उठा लेते हैं। तो ये देख सकते हो फ्रेंड हमारा है। अब इसे हमें कुछ इस प्रकार से रोटेट करना है। रोटेट करने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस साइड में इसे लाना है और सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, सेट करने के बाद इसकी ड्यूरेशन को भी हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। अब यहाँ पर बढ़ाने के बाद कट कर देना है। कट करने के बाद यहाँ पर जो हमारा बैकग्राउंड ज़्यादा है तो इसे हम थोड़ा सा कुछ इस प्रकार से क्लिक करेंगे। उसके बाद कैंची पर जाएंगे। कैंची पर जाने के बाद ट्रिम टू राइट आप प्ले हिट करके काट देना है। काटने के बाद यहाँ से ओके कर देना है। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हो चुका है। अब इसमें हम एक टेम्पलेट वीडियो ऐड करेंगे। तो उसके लिए हम लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे और यहाँ से उस टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो यह रहा मेरा टेम्पलेट वीडियो। अब हमें कुछ इस प्रकार से इसे जूम कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड। अब जूम करने के बाद यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर नीचे के साइड में जब आएंगे तो हमें एक ब्लेंडिंग का ऑप्शन दिख जाएगा, इसमें जाना है। इसमें जाने के बाद इसे हमें स्क्रीन कर देना है। अब स्क्रीन करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। आपको इस टेम्पलेट में सॉन्ग मिल जाएगा। आप दूसरा सॉन्ग लगाना चाहते हैं तो दूसरा सॉन्ग भी लगा सकते हैं। अब गाइस हम आपको वीडियो को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखा दे रहे हैं कैसा बनकर तैयार हुआ। देख सकते हो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। देखने में कितना अच्छा लग रहा है। अब इसे हमें एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर इस एरो पर क्लिक करना। उसके बाद यहाँ पर हमें सेव पर क्लिक कर देना है और हमारा वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। उम्मीद है फ्रेंड यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आए होगी। अगर पसंद आए हो तो लाइक ज़रूर करना, साथ में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारा वीडियो को आपको कैसा लगा। आज की वीडियो में पर एंड करते हैं, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।